Hello friends, welcome back to my YouTube channel B L A Be Like Aaliya. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बताएंगे आपको फैटी लीवर से बचने के आसान घरेलू नुस्खे। अगर समय पर फैटी लीवर का इलाज ना किया जाए तो ये समस्या गंभीर रूप रूप ले सकती है। दवाओं के साथ घरेलू नुस्खों की मदद से जल्दी से फैटी लीवर को ठीक किया जा सकता है। फैटी लीवर को हेपेटाइटिस भी कहा जाता है। इस स्थिति में लीवर में अत्यधिक फैट जमा हो जाता है। ये जमाव लीवर के कामों में बाधा उत्पन्न करता है और शरीर के लिए ज़रूरी पित्त रस एवं इंसुलिन का उत्पादन धीमा कर देता है। कुछ गंभीर मामलों में लीवर पर हमेशा के लिए स्कार लग सकता है और धीरे-धीरे लीवर फेल भी हो सकता है। ये एक जानलेवा स्थिति भी हो सकती है। आज के समय में व्यस्त दिनचर्या और अनियमित जीवन शैली के चलते शरीर कई तरह की बीमारियों के घेरे में आ रहा है। इन्हीं समस्याओं में से एक समस्या है लीवर में चर्बी का जमा होना। फैटी लीवर की समस्या खासकर उन लोगों को जल्दी घेरती है जो चर्बी युक्त भोजन और शराब का सेवन ज़्यादा करते हैं। लीवर की कोशिकाओं में सामान्य से अधिक फैट जमा होने से कई तरह की समस्याएं हो सकती हैं। भविष्य में इससे कई तरह के नुकसान भी हो सकते हैं। ऐसी स्थिति होने पर आ, अपने खान पान में सुधार किया जाए और नियमित जीवन शैली अपनाई जाए। हालांकि लीवर में जमा चर्बी को कुछ घरेलू नुस्खों से आसानी से दूर किया जा सकता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे फैटी लीवर को ठीक करने के कुछ घरेलू उपाय। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं हम आज की वीडियो। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट है हल्दी टर्मरिक। वैसे तो हल्दी में कई गुण होते हैं जो कई तरह के रोगों में फ़ायदा देते हैं। चीनी और आयुर्वेदिक दवाओं में भी हल्दी का इस्तेमाल किया जाता है। हल्दी लीवर, त्वचा और पाचन तंत्र को ठीक करने में सहायक होती है। हृदय रोग और गठिया में भी हल्दी का इस्तेमाल किया जाता है। हल्दी में एंटी इन्फ्लामेटरी के साथ साथ एंटीऑक्सीडेंट गुण भी होते हैं जो लीवर सेल्स को डैमेज होने से बचाते हैं। आप हल्दी का इस्तेमाल खाने मसाले के तौर पर या किसी अन्य तरीके से भी कर सकते हैं और एक ग्लास दूध में एक चम्मच हल्दी मिलाकर पीने से आपकी ये समस्या आसानी से दूर हो सकती है। सेकंड है फ्रेंड्स, नींबू लेमन। फैटी लीवर के इलाज के लिए आप नींबू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नींबू विटामिन सी से युक्त होता है जो कि एक पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट है और ये लीवर की कोशिकाओं को रेडिकल डैमेज से रोक सकता है। एक कप पानी में आधा नींबू निचोड़ें और एक चम्मच शहद डालकर रोज़ सुबह पिएं।
इससे आपकी समस्या बहुत जल्दी दूर होगी। फिर है फ्रेंड्स आंवला। आंवला विटामिन सी से युक्त होता है, जो लीवर को साफ रखने और आगे किसी भी तरह के नुकसान से बचाने में मदद करता है। आंवला में क्यूरेसेटिन नामक फाइको केमिकल होता है, जो लीवर कोशिकाओं के ऑक्सीडेंट स्ट्रेस को कम कर सकता है। मध्यम आकार के दो से तीन आंवला लें और उन्हें छोटे टुकड़ों में काटकर बीज अलग कर दें। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर ब्लेंड कर जूस निकाल लें। इस जूस को एक गिलास गर्म पानी में डालकर पिएं। इससे आपकी लीवर, फैटी लीवर की समस्या आसानी से दूर हो जाएगी। अब है फ्रेंड्स अलसी। अलसी ना सिर्फ पाचन के लिए बेहतर होती है, बल्कि फैटी लीवर से भी बचाती है। अलसी कोशिकाओं पर पड़ रहे ऑक्सीडेंट स्ट्रेस को कम कर लीवर को हुए नुकसान को घटाती है। आप अलसी को पाउडर के रूप में भी ले सकते हैं। पानी या सलाद पर भी अलसी का पाउडर डालकर खा सकते हैं। इससे आपके फैटी लीवर की समस्या बहुत जल्द दूर होगी। लास्ट है friends apple cider vinegar. Apple cider vinegar liver से विषाक्त पदार्थों को निकाल, बाहर निकाल देता है। ये लीवर को स्वस्थ बनाने में मदद करता है। एक कप गुनगुने पानी में एक चम्मच एप्पल साइडर विनेगर डालकर रोज़ सुबह में पिएं। ये आपकी परेशानी को बहुत जल्दी ठीक कर देगा। तो दोस्तों, ये थे फैटी लीवर के कुछ घरेलू नुस्खे। फ्रेंड्स, फैटी लीवर के बहुत सारे कारण होते हैं, जैसे गर्भावस्था, तेज़ी से वज़न कम होना या फिर हेपेटाइटिस सी की समस्या होना, कुछ प्रकार की दवाइयों में साइड इफ़ेक्ट्स या कुछ विषयों के संपर्क में आने से। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग को हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो हमारी वीडियोस को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। थैंक्स।